बच्चों, अब हम पढ़ेंगे श्वसन तंत्र यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में। हम जानते हैं कि जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो भोजन के साथ बहुत सारे पोषक तत्व ग्रहण करते हैं और इसके ग्रहण करने से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये ऊर्जा बनती कैसे, कहाँ से आती है? तो ये ग्लूकोज जो कि शर्करा है, इसके अपघटन के लिए, इसे तोड़ने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और ये ऑक्सीजन हमें कहाँ से मिलती है? बिल्कुल पेड़ पौधों से ये ऑक्सीजन हमें प्राप्त होती है। तो ये ऑक्सीजन को हम कैसे ग्रहण करते हैं? जब हम सांस लेते हैं तब ये ऑक्सीजन हमारे नाक के द्वारा, मुंह के द्वारा हमारे शरीर के अंदर में जाती है और इसी ऑक्सीजन का फिर यूज़ होता है, उपयोग होता है, जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये जो ऑक्सीजन है ये एक ऐसी गैस है जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। हमारे जीने के लिए ये बहुत ही आवश्यक होती है। तो सांस को अंदर लेना और सांस को बाहर छोड़ना, ये जो प्रक्रिया है इसे हम कहते हैं श्वासोच्छ्वास या ब्रीदिंग। अब ये जो ब्रीदिंग होती है, श्वासोच्छ्वास की जो प्रक्रिया होती है, जिसमें हम कह रहे हैं कि सांस को अंदर लेना, ये जो प्रकार होता है इसे हम कहते हैं निश्वसन, इंस्पिरेशन। सांस को हम क्या कर रहे हैं, अंदर ले रहे हैं। ऐसे ही सांस को बाहर छोड़ना या हम कहते हैं निःश्वसन या एक्सपिरेशन। तो जब हम सांस ले रहे हैं तो क्या केवल ऑक्सीजन गैस ही अंदर जा रही है कि अन्य भी गैसें अंदर जा रही है? तो ऑक्सीजन के साथ साथ नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, अन्य गैसें हमारे नाक के द्वारा और मुंह के द्वारा शरीर में प्रवेश करती है और जिनका उपयोग नहीं होता है उन्हें वापस वातावरण में छोड़ दिया जाता है। तो ये कौन-कौन सी गैसें हैं? जैसे nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide gas, ये सभी गैसें जो है ये हमारे शरीर के अंदर में जा रही है और बाहर निकल रही है। तो हम जानते हैं कि जो नाइट्रोजन है इसका 78% वातावरण में उपलब्ध है और जब हम सांस लेते हैं तो वो नाइट्रोजन जो है हमारे शरीर में प्रवेश करती है, लेकिन इस नाइट्रोजन की हमारे शरीर में कोई आवश्यकता नहीं होती है तो इसे बाहर वापस निकाल दिया जाता है। इसी प्रकार से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो कि 21% वातावरण में उपलब्ध है, जिसको हम अंदर ग्रहण कर रहे हैं और इस ऑक्सीजन की हमारे शरीर को बहुत ज़रूरत है तो इसका हम यूज़ कर रहे हैं। तो 21% अगर हमारे शरीर में जा रही है तो उसमें से 17% ही हम वापस कर रहे हैं, बाकी का हम यूज़ कर ले रहे हैं।
इसी प्रकार से जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस वातावरण में 0.03 परसेंट उपलब्ध है। अब जब हम सांस ले रहे हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर में प्रवेश कर रही है। अब कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता हमारे शरीर को नहीं है और हमारे शरीर में भी कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रही है। तो बच्चों 0.03 से अब देखिए बाहर जब हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं तो ये होती है लगभग 4.64 परसेंट के आसपास होती है, जिसको हम बाहर निकालते हैं। ले हम कम रहे, लेकिन वातावरण में कितनी कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं, ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं। तो ये अतिरिक्त कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आ रही है, इसके लिए हम एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं जिसे हम आगे देखेंगे। तो श्वसन जो है ये निरंतर चलने वाली जैविक प्रक्रिया है और इसमें क्या हो रहा है, वातावरण और शरीर के बीच में गैसीय आदान प्रदान हो रहा है। तो हमारे शरीर की बात कर रहे हैं तो हमारे शरीर में एक विशेष अंग है फेफड़े, जो कि श्वसन की क्रिया में सहायता करते हैं। तो क्या जितने भी जीव है इस संसार में सभी के पास इस प्रकार के श्वसन अंग उपलब्ध है? सभी के पास फेफड़े तो नहीं होते हैं, लेकिन कुछ जीवों की अगर हम बात करें, जैसे कि मछली है, मछली जो कि जलीय जीव होता है और जलीय जीव जितने भी होते हैं ये जल में घुली हुई ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं श्वसन के लिए। तो मछली, मछलियों में एक विशेष अंग होता है श्वसन के लिए जिसे हम कहते हैं गलफड़े या गिल्स, और इस गिल्स की सहायता से वे क्या करती हैं, सांस लेती हैं। ऐसे ही जो स्तनधारी जीव जैसे मनुष्य की हम बात करें, इनमें तो फेफड़े पाए जाते हैं, लंग्स होते हैं जिनकी सहायता से वे सांस लेना मतलब श्वसन की क्रिया करते हैं। अगर कीट की बात करें तो कीट में श्वास नली, ये देखिए श्वास नली जिसको हम ट्रैकिया कहते हैं, इसकी सहायता से जो जीव है ये श्वसन की क्रिया करते हैं। तो आज हम डिटेल में पढ़ेंगे हमारा जो श्वसन तंत्र है ये कैसे कार्य करता है, इसमें कौन-कौन से अंग होते हैं, किस प्रकार से ये ऑक्सीजन अंदर ले रहे बाहर कर रहे, ये प्रोसेस कैसी होती है। तो बच्चों ये देखिए आपको यहाँ पर श्वसन तंत्र दिखाई दे रहा है जिसको हम रेस्पिरेटरी सिस्टम कहते हैं। इसके कौन-कौन से भाग है पहले उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए नासा छिद्र है ना, आपके नाक में दो छिद्र है और यही है नासा छिद्र। उसके बाद होता है नासा कपाट, ये जो होता है ये होता है नासा कपाट, नेसल कैविटी। इसके बाद आप देखिए ये है ग्रसनी, फैरिंग्स। आप मुंह खोलेंगे आपको यहाँ पे कॉमन पाथ होता है जहाँ पर से भोजन भी अंदर जा रहा है और हवा भी अंदर जा रही है, ये होती है ग्रसनी। उसके बाद है स्वर यंत्र जिसको हम कहते हैं लैरिंग्स।
उसके बाद श्वास नली, श्वास नली ट्रैकिया, श्वास नली दो भागों में बढ़ गई, श्वसनी, ब्रोंकाई, और ये ब्रोंकाई जो होते हैं ये और अन्य शाखाओं में बढ़ गए जिसको हम कहते हैं ब्रोंक्योल्स, श्वसनिकाएं। और ये जो श्वसनिका है और छोटी-छोटी शाखाओं में बढ़ जाती है और बुलबुले के समान जो आपको संरचना दिखाई दे रही है जिससे हम कहते हैं कुपिकाएं, एल्वियोलाई, और इसी एल्वियोलाई में हवा भरती है। चलिए इसकी क्रियाविधि को समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं फेफड़े, मनुष्य के शरीर में, हमारे शरीर में एक जोड़ी फेफड़ों की पाई जाती है। ये फेफड़े जो होती है इसकी बनावट स्पंजी होती है, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, हम कह सकते हैं बहुत ही कमज़ोर होते हैं। और ये जो फेफड़े होते हैं ये पसलियों से सुरक्षित है। यहाँ पर आप देख रहे हैं पसलियाँ बाहर में जो इसको सुरक्षा प्रदान कर रही है। कभी चोट लगेगी तो डायरेक्ट हमारे फेफड़ों में न लगकर पहले पसलियों पर लगेंगी। दायां फेफड़ा जो होता है ये बाएं फेफड़े से आकार में थोड़ा बड़ा होता है और इन्हीं फेफड़ों से गैसों का आदान प्रदान होता है। तो बच्चों सबसे पहले जब हम सांस लेते हैं तो ये जो ऑक्सीजन है या ये हवा जो है ये हमारे नाक के द्वारा, मुंह के द्वारा अंदर जाती है। हमारे नाक में छोटे-छोटे बाल होते हैं और इन छोटे-छोटे बालों में वायु में उपस्थित धूल के कण चिपक जाते हैं। अब धूल के कण जब नाक के बाल में चिपक जाते हैं तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो वायु है जो अंदर जा रही है वो कैसी हो गई, छन गई है। उसके बाद जो वायु है ये नासा कपाट में प्रवेश करती है, यहाँ से यहाँ जाएगी तो क्या होगा, ये जो नासा कपाट होता है यहाँ पर श्लेष्मा होता है, म्यूकस रहता है। अगर कुछ धूल के कण नाक के बाल में न चिपक पाए तो कुछ जो धूल के कण होते हैं ये श्लेष्मा में चिपक जाते हैं और कुछ समय तक यहाँ पर रहते, चार पाँच दिन यहीं पर रहते हैं। और हम देखते हैं कि हमारे नाक के द्वारा कुछ एक पदार्थ बाहर निकलता है, वो यही होता है जो धूल के कण के साथ, श्लेष्मा के साथ मिलकर बनता है। उसके बाद जो वायु है ये कहाँ पर प्रवेश कर रही है, ये ग्रसनी से होते हुए जा रही है श्वास नली में, ठीक है। तो हम जानते हैं, हमने पढ़ा है पाचन तंत्र में श्वास नली होती है और इधर में होती है आ, ग्रास नली। तो खाना ग्रास नली में जाता है और श्वास नली से क्या जा रही है, वायु अंदर जा रही है। तो श्वास नली में खाना क्यों नहीं जा रहा है, ये भी हमने बात किए थे, क्योंकि श्वास नली के ऊपर में क्या उपस्थित रहते हैं, एपिग्लॉटिस रहता है जो उसको ढक देता है। तो वायु अब अंदर जा रही है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ ये स्वर यंत्र है, कंठ है, आप यहाँ पर महसूस कर सकते हैं। और ये कंठ है मतलब यहाँ से आवाज़, ध्वनि उत्पन्न हो रही है, आवाज़ जो निकल रही है, हम जो बात कर पाते हैं, क्योंकि वायु यहाँ पर आ, अंदर प्रवेश करती है, यहाँ पर टकराती है, जिससे एक ध्वनि उत्पन्न होती है।
और इसी को हम कंठ कहते हैं। अब यहाँ से जो वायु है कहाँ पर प्रवेश कर रही है? श्वास नली में। आप देख रहे हैं श्वास नली। श्वास नली के बाहर में आप देख रहे हैं एक संरचना जिसको हम सी शेप की एक संरचना दिखाई दे रही है आपको। इसको हम क्या कहते हैं? उपास्थि, कार्टिलेज। ये कार्टिलेज क्या कर रहा है? इस श्वास नली को एक प्रोटेक्शन दे रहा है, एक सुरक्षा प्रदान कर रहा है। अगर ये कार्टिलेज ना हो तो जो हवा भरेगी, क्योंकि ये श्वास नली भी कमज़ोर होती है, अगर इसमें हवा भरेगी तो ये चिपक जाएगी, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है कि हवा जब भरती है तो वो नली जो है वापस में नहीं चिपक पाती, तो एक बाहर से ये कार्टिलेज या उपास्थि इसमें उपस्थित रहती है प्रोटेक्शन के लिए। अब ये श्वास नली आगे चलकर देखिए दो भागों में विभाजित हो गई। एक भाग जा रहा है दाएं फेफड़े की तरफ, एक भाग जा रहा है बाएं फेफड़े की तरफ। तो ये जो दो भाग है श्वास नली के, ये कहलाते हैं श्वसनी, जिसको हम कहते हैं ब्रोंकाई। अब, अब आगे देखिए, ये जो ब्रोंका है ये और छोटे भाग में विभाजित होगी, ठीक है, जिसको हम कहते हैं ये और अन्य छोटे-छोटे शाखाओं में विभाजित हो रही है, जिसे हम कहते हैं श्वसनिकाएं या ब्रोंक्यूल्स। अब ब्रोंक्यूल्स के बाद आप देख रहे हैं एक बारीक मुड़ी हुई बुलबुले जैसी संरचना दिखाई दे रही है। ये क्या है? ये है कुपिका। और ये कुपिका, बहुत सारी कुपिका है, तो ये कुपिकाएं आपको दिखाई दे रही है बहुत सारी। और इसी कुपिका में हवा भरती है, जब हवा भरती है तो ये फूल जाती है। अगर इस कुपिका को हम फैलाए, फैला दे, फैलाया जाए अगर इसको, तो ये 100 वर्ग मीटर क्षेत्र को ढक सकती है, इतना स्पेस इसमें होता है। तो ये हवा के लिए विस्तृत क्षेत्र उपलब्ध कराती है। तो शायद इन्हीं कुपिकाओं से की वजह से गैसों का आदान प्रदान होता है, इसमें हवा भरती है। तो बच्चों आप इसको डिटेल में देखते हैं कि जो कुपिकाएं होती है ये कैसी होती है। देखिए यहाँ पर आप दिख रहे हैं संरचना, और इन कुपिकाओं में आपको दिख रही है शिरा और धमनी भी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर ये कौन सी शिरा और धमनी, ये क्या कर रही है यहाँ पर? तो हम जान रहे हैं कि हमने हृदय में पढ़ा था कि इन फेफड़ों तक शुद्ध अशुद्ध रक्त पहुँच, इन फेफड़ों तक अशुद्ध रक्त जाता है, और इस अशुद्ध रक्त को फेफड़ों तक कौन पहुंचाता है? फुफ्फुसीय धमनी। फुफ्फुस नाम इसीलिए है क्योंकि ये फेफड़ों तक पहुंचा रही है, इसलिए इनको फुफ्फुस शब्द दिया गया है। तो फुफ्फुसीय धमनी क्या कर रही है? इस वायु रक्त को, कौन से रक्त को? अशुद्ध रक्त को, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है, यहाँ पर पहुंचा रही है। कहाँ पर? इन कुपिकाओं के पास, ठीक है। यहाँ पर एक जाल बिछा हुआ है, आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या आ रही है? ऑक्सीजन आ रही है। अब ये ऑक्सीजन को ये रक्त क्या करेगा? ऑक्सीजन को लेके जाएगा।
तो ये ऑक्सीजन को रक्त कहाँ पर लेके जाएगा? तो आप हम जानते हैं कि जो फुफ्फुसीय शिरा होती है, हम जानते हैं कि जो फुफ्फुसीय शिरा होती है ये शुद्ध रक्त को लेकर जाती है वापस हृदय में, क्योंकि इस शुद्ध रक्त को मतलब ऑक्सीजन युक्त रक्त को वापस हमारे शरीर में लेके जाती है, क्योंकि इसकी आवश्यकता हमारे शरीर को होती है। तो अब हम देखेंगे कि ये जो फेफड़े हैं ये कैसे काम कर रहे हैं। तो हवा तो यहाँ भर गई है, तो आप एक बार सांस लेकर देखिए और छोड़कर देखिए। तो जब आप सांस लेते हैं तो आप देखेंगे, जब हम सांस लेते हैं तो वक्ष गुहा का जो आयतन है वो बढ़ जाता है। अब ये वक्ष गुहा का आयतन बढ़ रहा है, कैसे, क्या हो रहा है यहाँ पर? तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये वक्ष गुहा, वक्ष गुहा के नीचे में आपको एक मांसपेशियां, मांसपेशियों की मांसपेशियों से बनी हुई एक गुंबदनुमा संरचना दिखाई दे रही है। उदर गुहा और वक्ष गुहा के बीच में आपको एक मांसपेशियों की बनी गुंबदनुमा संरचना दिखाई दे रही है। ये क्या है? डायफ्राम। तो ये डायफ्राम ही है जो फेफड़ों में हवा भरने में मदद करता है। लगभग 70% हेल्प इन्हीं से मिलती है। तो क्या होता है, जब डायफ्राम में संकुचन और शिथिलन होगा तब हवा अंदर और बाहर होगी। अब देखिए कैसे होता है। ये जो डायफ्राम है, जब हवा फेफड़ों में भरती है तब ये जो डायफ्राम है ये नीचे की ओर आ जाता है, नीचे की ओर आकर सपाट हो जाता है। तो जब ये नीचे की ओर आएगा तो वक्ष गुहा का जो आयतन है भर जाएगा। आप सांस लेकर देखिए तो वक्ष गुहा का आयतन भर गया। क्यों? क्योंकि ये जो डायफ्राम है ये नीचे की तरफ आके सपाट हो गया। अब जब सांस को बाहर छोड़ना रहेगा तब क्या होगा? तो जब हम सांस को बाहर छोड़ते हैं तो ये जो सांस है या हवा जो है, हम जब इसको बाहर छोड़ते हैं तो ये श्वास नली से होते हुए नाक और मुंह के द्वारा बाहर निकल जाएगी। तब क्या होगा? तब ये डायफ्राम जो है ये ऊपर की तरफ आ जाता है। ये देखिए आपको ऊपर की तरफ आ रहा है, ऊपर की तरफ आ रहा है, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये फेफड़ों को धक्का दे रहा है कि जो हवा है इसकी आवश्यकता हमारे शरीर में नहीं, इसे बाहर निकालिए। ठीक है, तो ये डायफ्राम क्या हो रहा है, अब शिथिल हो रहा है। शिथिल होने से फेफड़ों के अंदर की हवा क्या हो रही है, बाहर निकल रही है। तो ये प्रोसेस आपको समझनी होगी कि डायफ्राम के संकुचन से हवा अंदर भरती है, वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है और जब डायफ्राम शिथिलन अवस्था में आ जाता है, मतलब जब डायफ्राम ऊपर की ओर आता है, तब फेफड़ों से हवा बाहर निकलती है और इस प्रकार से सांस लेने और छोड़ने की क्रिया में ये डायफ्राम साथ ही पसलियां भी मदद करती है।
हमारे हमारे फेफड़ों में बच्चों लगभग चार से छः लीटर हवा जो है इन फेफड़ों से आती जाती रहती है। ये फेफड़े कभी भी खाली नहीं रहते, जब तक हम जीवित रहते कभी भी खाली नहीं रहते हैं। लगभग एक दशमलव पाँच से दो दशमलव पाँच लीटर की हवा इसमें हमेशा बनी रहती है। तो इस प्रकार से जो हमारे फेफड़े हैं वे कार्य करते हैं और श्वसन की क्रिया में हमारी मदद करते हैं। बच्चों, आपको कभी हिचकी आई है या कभी तेजी से खांसी आई है? ये क्यों होता है? क्या होता है जिसके कारण हमें हिचकी आती है? तो बच्चों, जब हम खाना निगलते हैं और खाना निगलते समय अगर ये खाना गलती से हमारी सांस नली में चला जाता है, तब आपको तेजी से हिचकी या हम कह सकते हैं खांसी आती है। तो जब हम खाना निगलते हैं तब पल भर के लिए हमारी सांस जो है रुक जाती है। क्या वाकई में ऐसा होता है? चलिए इसे समझने के लिए ये क्रियाकलाप देखिए। आज तुम्हें मैं एक नई बात बताती हूँ।
मैम कौन सी नई बात?
अच्छा ये बताओ कि हमारे शरीर के अंदर में कौन-कौन से अंग हैं?
फेफड़े, हार्ट, किडनी,
वेरी गुड। और हमारे शरीर के बाहर?
आँख, नाक, मुंह, कान।
वेरी गुड। तुम्हें पता है हमारे शरीर के अंगों के बीच में संपर्क होता है और ये आपसी तालमेल से काम करते हैं। अच्छा ये बताओ प्राची, कभी खाना खाते समय अचानक तुम्हें खांसी आई?
हाँ कई बार।
ऐसा क्यों हुआ?
क्योंकि हमारी श्वसन नली में हमारा खाना अटक गया।
वेरी गुड। तो कभी जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो हमारा खाना आहार नली में न जाकर सांस नली में अटक जाता है, जिसके कारण हमें तेजी से खांसी आती है। चलो हम इसे एक क्रियाकलाप के द्वारा समझते हैं।
हम्म।
ठीक है, यहाँ पर मेरे हाथ में एक कागज की पट्टी है। इस कागज की पट्टी को मैं तुम्हारे नाक के पास रखूंगी। ठीक है, तुम्हें सांस लेनी है और सांस छोड़नी है और पट्टी को देखना है कि पट्टी की पट्टी में कोई परिवर्तन हुआ या नहीं।
हम्म।
अच्छा प्रिया, ये बताओ, जब तुम सांस ले रही हो तो क्या हो रहा है?
ये, अ, कागज हिल रही है।
तुम्हारे नाक के पास चिपक रहा है। और जब, जब तुम सांस छोड़ रहे हो तो क्या हो रहा है?
हम्म, ये दूर जा रही है।
कागज दूर जा रहा है।
हम्म।
ठीक है, अब हम ये खाते समय करेंगे। तुम्हारे पास एप्पल है, इस एप्पल को तुम्हें खाना है।
हम्म।
ठीक है, और खाते समय हम इस पट्टी को तुम्हारे नाक के पास रखेंगे और देखेंगे कि क्या होता है। ठीक है, चलो एप्पल खाओ।
हम्म।
अभी देख रहे हो तुम, कागज़ थोड़ा थोड़ा हिल रहा है, मतलब बीच में हम सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं। अब इस खाने को तुम निगलो। निगलते समय क्या हुआ?
सांस रुक गई।
सांस रुक गई। ये कैसे साबित हुआ? क्योंकि इस का, ये कागज नहीं हिला।
हम्म।
ठीक है, तो हमारी आहार नाल और हमारी श्वास नाल नली के बीच में एक वॉल होती है और जब हम सांस लेते हैं तो श्वास नली खुलती है और जब हम भोजन करते हैं तो आहार नली खुलती है।
हम्म।
लेकिन जल्दी जल्दी खाना खाते समय कभी-कभी सांस नली ठीक से बंद नहीं हो पाती, जिससे खाना उसमें अटक जाता है। तो बच्चों, हमने पाचन तंत्र पढ़ा और हमने श्वसन तंत्र पढ़ा और हमने देखा कि श्वास नली, तो बच्चों हमने देखा कि जो श्वास नली होती है और आहार नली होती है, ये दोनों आगे पीछे रहती है। तो जब भोजन और हवा अंदर जाती है तो क्या होता है, श्वास नली, भोजन निगलते समय श्वास नली का जो एपिग्लॉटिस है, मतलब एक वॉल्व है जो श्वास नली को बंद कर देता है, तो भोजन श्वास नली में नहीं जाता है। लेकिन मान लिया जाए हम किसी सोच में हैं या हमारा ध्यान नहीं है या हम जल्दी जल्दी खाना खा रहे हैं, तो अगर अन्न का एक दाना भी जल्दी जल्दी में कहाँ चला जाएगा, श्वास नली में चला जाता है, क्योंकि आ, ब्रेन से, मस्तिष्क से जो सूचना है वो नहीं मिल पाती, जिसके कारण जो एपिग्लॉटिस है, जो वॉल्व है, वो तुरंत बंद नहीं हो पाता और गलती से अन्न का इतना सा दाना कहाँ चला जाता है, श्वास नली में। और जब श्वास नली में ये खाना चला जाता है तो श्वास नलियों नलियों में संकुचन होता है और संकुचन से ये जो अन्न के दाने को वो बाहर की तरफ फेंकने की कोशिश करता है और जब ये बाहर की तरफ फेंकता है तब हमें तेज़ी से हिचकी या तेज़ी से खांसी आती है, जिससे ये दाना जो है हमारे मुंह से या नाक से बाहर निकल जाता है। तो बच्चों, ये जो हवा का, अब हवा को, तो बच्चों हवा को जो हम अंदर ले रहे या बाहर निकाल रहे हैं, ये जो प्रक्रिया है ये वातावरण और हमारे शरीर के बीच में चलती रहती है। तो बाहर निकलने वाली जो हवा होती है इसका तापमान अपेक्षाकृत ज़्यादा होता है। आप ऐसा करके देखिए, सांस को बाहर छोड़िए, यहाँ महसूस कीजिए तो आपको लगेगा ये थोड़ी सी गर्म लग रही है। तो गर्म क्यों लग रही है? क्योंकि इसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा है। जैसे कि हमने पहले मैंने आपको बताया कि जो कार्बन डाइऑक्साइड हम वातावरण से ले रहे हैं उसकी मात्रा कम है, लेकिन जो बाहर निकाल रहे हैं उसकी जो मात्रा है वो ज़्यादा है। तो वातावरण और हमारे शरीर में सांस की जो हवा है इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है, चलिए इसे तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए हम ये क्रियाकलाप करते हैं।
बच्चों, जब हम सांस लेते हैं तो हवा में उपस्थित ऑक्सीजन को हम अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। ज़रा हाथ को नाक के पास लाइए और हवा को बाहर छोड़िए। कुछ गर्माहट महसूस हुई? इसका अर्थ यह हुआ कि जो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रही है, उसका तापमान हमारे वातावरण की कार्बन डाइऑक्साइड के तापमान से थोड़ा ज़्यादा है और इसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है। तो क्या बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हमारे शरीर में अधिक और वातावरण में कम है? चलिए जानने का प्रयास करते हैं। इस क्रियाकलाप के लिए हमें ताजे बने चूने का पानी चाहिए, दो परख नली जिसे मैंने पहले से नामांकित किया है, अ और ब, परख नली स्टैंड और एक दो छेद वाली रबर की कॉर्क। इसमें स्ट्रॉ फंसाया है। स्ट्रॉ की जगह आप खाली रिपिल भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम इन दोनों परख नली में इस चूने को चूने के पानी को डालेंगे और स्ट्रॉ की सहायता से अपरख नली में हवा भरेंगे और ब परख नली में हवा को बाहर खींचेंगे और चूने के पानी में हो रहे परिवर्तन को नोट करेंगे। सबसे पहले हम अपरख नली लेंगे और इसमें चूने का पानी डालेंगे। इसी प्रकार से ब परख नली में भी चूने का पानी लेंगे। अब इस अपरख नली में कॉर्क को फंसाएँगे और जब हम इसमें हवा डालेंगे तो चूने का पानी दूधिया हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि अपरख नली में जो चूने का पानी है वो दूधिया हो गया। आप ब परख नली से इसकी तुलना कर सकते हैं। इसी प्रकार से अब हम जो दूसरी परख नली है उसमें हम हवा को बाहर खींचेंगे। अब ब परख नली में कॉर्क को फंसाया है, इसमें हम हवा को बाहर खींचेंगे। तो बच्चों, इस प्रकार आप देख सकते हैं कि ब परख नली का भी पानी दूधिया हो गया, लेकिन ब परख नली के पानी को दूधिया होने में ज़्यादा समय लगा, बल्कि अपरख नली का पानी दूधिया जल्दी हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारे मुंह के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड इस टेस्ट ट्यूब के अंदर गई और चूने के पानी के साथ इसकी क्रिया हुई।
और इस परख नली में वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड इस टेस्ट ट्यूब के अंदर गई और इसकी क्रिया चूने के पानी से हुई। इसका अर्थ ये हुआ कि हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक है, जिसके कारण इस चूने का पानी जल्दी दूधिया हो गया, बल्कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम मिली, जिसके कारण इसका पानी जल्दी दूधिया नहीं हुआ। तो बच्चों, अधिकांश कोशिकाओं में, हमारे शरीर के अधिकांश कोशिकाओं में जो ग्लूकोज है ये अपघटित होता है और ये अपघटन तभी होगा जब ऑक्सीजन ग्लूकोज को मिलेगी। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज का अपघटन होता है और कभी-कभी ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज का अपघटन होगा तो वो क्रिया कहलाएगी ऑक्सी श्वसन, या हम इसे कहते हैं वायवीय श्वसन। जब ग्लूकोज का अपघटन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तब हम इसे कहते हैं अवायवीय श्वसन या अनऑक्सी श्वसन। तो बच्चों, एग्जाम में आपको वायवीय अनवायवीय श्वसन के बीच में क्या अंतर होता है, ये चार नंबर के लिए प्रश्न आता है, तो कम से कम आप पाँच पॉइंट्स जो है इसके याद करके रखिए। हमें हम आगे डिस्कस करेंगे दोनों में क्या अंतर है। तो ग्लूकोज के अपघटन जो होता है ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, और जब ग्लूकोज का अपघटन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है तो ऊर्जा का निर्माण होता है, ऊर्जा बनती है, तभी तो हमको ऊर्जा मिलती है। तो ये जो ऊर्जा मिलती है, ये जो ऊर्जा बनती है, ये एटीपी के रूप में माइटोकॉन्ड्रिया में संचित रहती है। और आपने नाइन्थ में पढ़ा है कि माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा घर क्यों कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें जो ऊर्जा है वो एटीपी के रूप में संचित रहती है। अब ये एटीपी क्या है? एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, इसका फुल फॉर्म है, आपको मालूम रहना चाहिए। और ये ऊर्जा की मुद्रा है। एटीपी लिखा रहेगा तो आप समझ जाइएगा कि ये क्या है, ऊर्जा की मुद्रा है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब हमें देखना है कि वायु की उपस्थिति में ग्लूकोज का अपघटन हो रहा है और वायु की अनुपस्थिति में भी ग्लूकोज का अपघटन हो रहा है, तब वहां पर क्या बनता है। तो चलिए यहाँ पर आपको एक, यहाँ पर आप देखिए जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज जो कि छह कार्बन वाला यौगिक है, ये वायु की उपस्थिति में, अब छह कार्बन वाला जो यौगिक है सबसे पहले ये अपघटित होकर क्या बनाएगा, पायरुवेट बनाएगा, जो कि तीन कार्बन वाला यौगिक है। अब ऑक्सीजन की उपस्थिति में देखिए क्या होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ये जो ग्लूकोज है ये बनाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बनी और यहाँ पर जो ऊर्जा प्राप्त हो रही है ये बहुत अधिक मात्रा में प्राप्त हो रही है, क्योंकि ये जो क्रिया है ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में हो रही है।
ऐसी अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में देखिए क्या होगा। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अगर ग्लूकोज का अपघटन हो रहा है तो जंतु के शरीर में लैक्टिक अम्ल का निर्माण होगा, साथ ही कुछ मात्रा में ऊर्जा बनेगी। ये जो लैक्टिक अम्ल का जमाव हमारी मांसपेशियों में जब होने लगता है तो मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल का जमाव हो रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ग्लूकोज जो है उसका पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं हो रहा है, ग्लूकोज का अपूर्ण ऑक्सीकरण हो रहा है, पूरी तरीके से ग्लूकोज नहीं टूट रहा है। तो पूरी तरीके से नहीं टूटने के कारण किसका निर्माण हो रहा है? लैक्टिक अम्ल का। और ये लैक्टिक अम्ल हमारी मांसपेशियों में जमा हो जाता है, जिसके कारण हमारी मांसपेशियों में सिकुड़न की शिकायत आती है। अब पेड़ पौधों में और अगर ईस्ट जैसे जीवों की बात करें तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में पेड़ पौधे और ईस्ट जैसे जो जीव है वो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करते हैं और यहाँ पर भी कुछ मात्रा में ऊर्जा बनती है। तो इस प्रकार से ग्लूकोज का जो अपघटन होता है इसका एक मार्ग यहाँ पर दिखाया गया है। तो चलिए बच्चों, हम सबसे पहले वायवीय और अवायवीय श्वसन में क्या अंतर है इसको देख लेते हैं।
वायवीय और अवायवीय श्वसन में अंतर। पहला, वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। दूसरा, वायवीय श्वसन में ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन होता है, अवायवीय श्वसन में ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन नहीं होता है। तीसरा, वायवीय श्वसन में अंतिम उत्पाद कार्बन डाइऑक्साइड और जल होते हैं, अवायवीय श्वसन में अंतिम उत्पाद लैक्टिक अम्ल अथवा इथेनॉल होते हैं। चौथा, इसमें काफी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है, 38 एटीपी अणु का निर्माण होता है। अवायवीय श्वसन, इसमें काफी कम ऊर्जा उत्पन्न होती है, दो एटीपी अणु का निर्माण होता है। पांचवा, यह क्रिया उच्च जीवधारियों में पाई जाती है, जैसे ज्यादातर पौधे जंतुओं में। यह क्रिया निम्न जीवधारियों में होती है, जैसे ईस्ट। छठवां, यह कोशिका द्रव्य तथा माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। अवायवीय श्वसन केवल कोशिका द्रव्य तथा मानवों के पेशी कोशिका में होती है। विसरण किसे कहते हैं? What is diffusion? किसी ठोस द्रव्य या गैस के अणुओं का अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर गमन विसरण या डिफ्यूजन कहलाता है। परासरण किसे कहते हैं? What is osmosis? अर्ध पारगम्य झिल्ली द्वारा जल के अणुओं का कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर जाना परासरण कहलाता है।
तो हम बात कर रहे हैं वायु की अनुपस्थिति में होने वाली ये जो प्रक्रिया है, इसे किण्वन भी एक प्रक्रिया होती है जो वायु की अनुपस्थिति में होती है। तो वायु की अनुपस्थिति में जब ये किण्वन की प्रक्रिया होती है तब वहाँ पर जो ग्लूकोज है बहुत सारे यौगिकों में बदल जाता है। तो ग्लूकोज जो है ये इथेनॉल, लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल का निर्माण करता है, इसमें परिवर्तित हो जाता है। और ये जो क्रिया होती है ये वायु की अनुपस्थिति में होती है। इसी क्रिया को हम किण्वन या फर्मेंटेशन कहते हैं और इसका उपयोग औद्योगिक स्तर पर किया जाता है इन पदार्थों के निर्माण के लिए, जिसमें हम लैक्टिक अम्ल, सिरका, साइट्रिक अम्ल का निर्माण अगर हमें करना है तो हम वायु की अनुपस्थिति में इसे करते हैं। तो बच्चों, श्वसन से संबंधित जो प्रश्न आते हैं, एक तो श्वसन तंत्र का डायग्राम परीक्षा में पूछा जाता है, इसकी तैयारी आपको करनी है। साथ ही एक प्रश्न आता है, धूम्रपान से मानव स्वास्थ्य किस प्रकार प्रभावित होता है? इस प्रकार के प्रश्न आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो क्या होता है, जब हम व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति बहुत अधिक धूम्रपान करता है तो धूम्रपान करने से उसका जो वायु प्रसार मार्ग होता है उसमें सूजन आ जाती है, मतलब फेफड़ों में सूजन आ जाती है और वहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में श्लेष्मा, म्यूकस का जमाव हो जाता है। तो म्यूकस बहुत अधिक मात्रा में जमा हो जाएगा तो जो श्वास नलियाँ है वो सिकुड़ जाती है और अगर श्वास नली सिकुड़ जाएगी तो हवा जो है अंदर में प्रवेश नहीं कर पाएगी, हवा का आदान प्रदान ठीक से नहीं हो पाएगा। साथ ही साथ धूम्रपान करने से फेफड़े जो होते हैं क्या हो जाते हैं, संक्रमित हो जाते हैं। तो इनके कुछ लक्षण होते हैं, धूम्रपान करने वाला जो व्यक्ति होता है उसे बार-बार खांसी आती है, उसे सांस लेने में तकलीफ होती है। इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें धूम्रपान नहीं करना चाहिए और हमारे फेफड़े जो कि हमें ऑक्सीजन लेने में सहायता प्रदान कर रहे हैं, इन्हें हमें सुरक्षित रखना चाहिए। तो अगर बच्चों किसी व्यक्ति का एक फेफड़ा अगर खराब हो जाए तो दूसरे फेफड़े से भी काम चलाया जा सकता है। ऐसे ही हमारे वृक्क के साथ भी होता है, अगर एक किडनी किसी व्यक्ति की खराब हो जाती है तो दूसरे किडनी से व्यक्ति जो है वो काम चला सकता है। तो बच्चों, हमने देखा कि जीव जगत के जितने भी प्राणी हैं, चाहे जीव जंतु की बात करें, पेड़ पौधों की बात करें, सभी ग्लूकोज के अपघटन से ही ऊर्जा प्राप्त करते हैं और हवा के आदान प्रदान से लेकर ग्लूकोज के उपघटन अपघटन से जो ऊर्जा प्राप्त हो रही है, ये समस्त जो प्रक्रिया है ये श्वसन है।
तो इसमें ऊर्जा तो बन रही है, ऊर्जा के साथ साथ ऐसे कुछ पदार्थों का निर्माण हो रहा है जो हानिकारक है हमारे शरीर के लिए। ये जो पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, इनको बाहर निकालना, इनका निष्कासन करना बहुत ज़रूरी होता है। और ये जो पदार्थ है ये उत्सर्ज्य पदार्थ कहला, कहलाते हैं। जैसे कि देखिए, सांस के ज़रिए क्या बन रही है, कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण हो रहा है, कुछ मात्रा में पानी भी वहाँ बन रहा है। पसीने, पसीना हमारे शरीर में बहुत आता है, तो पसीने से क्या हो रहा है, अतिरिक्त लवण जो होता है और पानी जो होता है ये बाहर निकलता है। ऐसे ही हमारे शरीर से मूत्र या यूरिन बाहर निकलता है, जिसमें बहुत अधिक मात्रा में यूरिया और यूरिक अम्ल होता है। ये सभी उत्सर्ज्य पदार्थ है, ये हमारे शरीर के लिए बहुत हानिकारक होते हैं, तो इन्हें बाहर निकालना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये हमारे शरीर में मूत्र का निर्माण कैसे होता है, इसकी मात्रा कैसे हमारे शरीर में नियंत्रित रहती है, इसके लिए एक व्यवस्था बनी हुई है जिसे हम कहते हैं उत्सर्जन तंत्र।